तो संध्या एक बार वीडियो में आप भी आ जाओ।
बिल्कुल। <laughs>
तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ये आपके लिए काफी मोटिवेशनल होने वाली है, क्योंकि 2021 जो है अब जाने वाला है, कुछ ही दिन बचे हैं और नया साल 2022 आने वाला है। और अगर आप भी सोच रहे हैं कि भाई मुझे YouTube पे आना है, ग्रो करना है और अपनी लाइफ सेट करनी है, तो ये बिल्कुल सही मौका है, आप अपना YouTube चैनल बना सकते हैं। लेकिन ये वीडियो आपको जरूर मोटिवेट करेगी, क्योंकि कई बार लोग सोचते हैं कि यार हमारे पास ये संसाधन नहीं है, अच्छा कैमरा नहीं है, अच्छा स्टूडियो नहीं है, तो शायद हम YouTube पर ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो आज मैं मेरी कहानी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, शुरुआत से लेके अब तक की, जिससे आपको कुछ मोटिवेशन मिले YouTube पर काम करने का। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा और लाइक अभी से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल कंटेंट आपके लिए मैं बनाता रहता हूं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने 2016 में अपना चैनल स्टार्ट किया था। अब जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो सच बता रहा हूं, मेरे पास कोई स्टूडियो नहीं था, इवन मेरे पास कुछ भी नहीं था। एक फोन था, वो थ्री जी फोन था, क्योंकि उस टाइम थ्री जी फोन का जमाना था, मतलब थ्री जी फोन जा रहा था और फोर जी आ रहा था, कुछ इस तरह का जमाना था। तो जो मेरा पहला वीडियो था वो फेस कैम वीडियो नहीं था और मैंने थ्री जी फोन से ही वो वीडियो बनाया था। उसके बाद दो तीन वीडियो मैंने उस फोन से बनाए। उसके बाद मेरे पास एक फोन आ गया जिसका नाम था रेडमी नोट प्राइम। अब वैसे तो ये एक फोर जी फोन था, लेकिन शायद आपको पता हो उस टाइम वोल्टी और एल टी दो तरह के फोन चलते थे, यानी कि जो वोल्टी फोन थे उनमें हम फोर जी को अच्छे से इस्तेमाल कर सकते थे, और जो एल टी फोन थे उनमें वोल्टी इस्तेमाल करने के लिए, जियो सिम इस्तेमाल करने के लिए एक ऐप यूज हमें करनी पड़ती थी। तो मेरा जो फोन था वो वोल्टी नहीं था, नॉर्मल सा फोर जी फोन था, रेडमी नोट प्राइम, जिसकी कीमत आठ हजार रुपये थी, और उससे मैंने फेस कैम वीडियो बनाना स्टार्ट किया। अब मुझे भी लगा कि यार बैकग्राउंड बेकार है, मैं कहाँ वीडियो बना रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। तो मुझे लगा कि क्यों ना यार मैं एक क्रोमा कट कर दूं। अब क्रोमा कट करने के लिए तीन सौ रुपए का एक ग्रीन स्क्रीन आता था, आज वो शायद चार सौ पाँच सौ रुपए में आता है, उस वक्त तो ढाई सौ तीन सौ रुपए में आता है। लेकिन उस टाइम मेरे पास उतने भी पैसे नहीं थे कि मैं उस पर तीन सौ रुपया मेरे पास एक्स्ट्रा हो और उस पर मैं इन्वेस्ट कर दूं और मैं एक ग्रीन स्क्रीन परचेज कर लूं। तो मैंने क्या किया, अपना जो ग्रीन चार्ट पेपर आता है जिसपे हम चार्ट बनाते हैं, कोई पेंटिंग बनाते हैं, पांच रुपए का एक आता है, तो मैंने वो दो खरीदे दस रुपए के और एक दीवार पे चिपका दिए ग्रीन कलर के, और मैं फ़ोन से शूट करता था। तो पुरानी जब आप फेस कैम वीडियो देखोगे तो आपको लगेगा कि मैं एलियन सा नज़र आ रहा हूँ, मतलब मैं भी हूँ और साइड में ग्रीन ग्रीन जो है ना यहाँ पे धारी जिसको बोलते हैं या फिर एजेस बोलते हैं, वो नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ से हमारे सफ़र की शुरुआत हुई थी। और मैंने एक चीज़ देखी थी कि मुझे वीडियो डेली बनाना है, मेरा डेडिकेशन था यूट्यूब के प्रति और मैं डेली वीडियो बनाता था। धीरे धीरे चैनल ग्रो होता गया, आप लोगों का प्यार मिलता गया, हार्डवर्क काफ़ी था। सात महीने बाद मेरी पहली इनकम आई और वो इनकम 8,300 रुपये थी। तो मुझे लगा था कि यार शायद यूट्यूब पे मैं कभी ना कभी बीस पच्चीस हज़ार रुपये महीने तो कमा ही पाऊंगा, मतलब उस वक्त मैंने बस इतना ही सोचा था। लेकिन आज जब मैं 2021 में यह बात कर रहा हूँ 5 साल बाद, तो आपको बता दूं कि मैंने अभी रिसेंटली यहाँ पे iPhone 13 pro max purchase किया है। और ये जो फ़ोन है ये अभी वर्ल्ड के अंदर अगर बात करें तो सबसे बढ़िया फ़ोन की अगर बात करें तो iPhone 13 pro max, ये जो सेरा ब्लू कलर के अंदर मैंने यहाँ परचेज किया है। और आपको बता दूं कि यार एक टाइम था जब मेरे पास थ्री जी फ़ोन था और आज एक टाइम है जब मैं करीब 1.5 लाख रुपए का फ़ोन ऑन करता हूं। और ये फ़ोन काफ़ी महंगा है, वाकई में बहुत महंगा है। मैं आपको बता दूं मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे फ़ोन है, मैंने बहुत सारे फ़ोन के रिव्यू भी किए, आप देख सकते हैं मेरे पास कितने सारे फ़ोन हैं। उसके बाद भी मैंने ये फ़ोन बाय किया। और इस फ़ोन की अगर कहानी बताऊं तो इसके डब्बे में मैं आपको दिखाता हूं, बस एक फ़ोन मिलता है और भैया एक चार्जिंग केबल मिलती है, मतलब चार्जर भी नहीं मिलता इसके साथ। चार्जर जब नहीं मिला तो मैंने सोचा भाई इसका चार्जर खरीदा जाए, तो वो भी 2000 रुपये का था। तो मैंने कहा भाई चार्जर में पैसा वेस्ट ना करे, तो फिर मैंने एक वायरलेस चार्जिंग डॉक मिल गया मुझे, काफ़ी अच्छा था, सेवेनियर की तरफ से आता है, three in one wireless charging dock और फास्ट चार्जिंग आपको वहाँ पे मिलती है, क्यू आई सर्टिफाइड है। तो ये मैंने बाय कर लिया क्योंकि इसमें मैं अपने आईफोन को चार्ज कर सकता हूँ फास्ट चार्जिंग से, स्टैंड भी बन जाता है, फ्लैट भी हो जाता है। और आने वाले टाइम में मैंने ये सोचा अगर मैं ये चार्जिंग डॉक परचेज करूंगा तो मेरे दिमाग में एक चीज़ रहेगी कि यार आईफोन का के साथ साथ एक एप्पल वॉच भी परचेज करनी है और एक एप्पल एयरपोर्ट भी परचेज करनी है, क्योंकि इस डॉक पे हम तीनों को एक साथ चार्ज कर सकते हैं। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये अगर आपको बाय करना है तो मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप बाय कर सकते हैं। तो कुल मिला के 1.5 लाख रुपए मेरे खर्च हुए इस फोन के पीछे। और मैं बता दूं इस फोन को मैं यूज नहीं करता हूं। ये जो फोन है मैंने गिफ्ट किया है अपनी वाइफ को, अभी रिसेंटली करवा चौथ गया था तो मैंने करवा चौथ पे फोन गिफ्ट किया था। तो ये सब यूट्यूब की बदौलत हो पा रहा है कि कहाँ थ्री जी फोन से स्टार्ट किया था और कहाँ मैं 1.5 लाख रुपए का फोन बाय करके अपनी वाइफ को दे पा रहा हूँ, गिफ्ट दे पा रहा हूँ। और एक चीज और बता दूं कि इतने सारे फोन ऑलरेडी मेरे पास थे, तो फिर ये फोन पे मैंने 1.5 लाख रुपए क्यों खर्च किया? पहली बात तो ये था कि मुझे थोड़ा सा अपग्रेड करना था। दूसरी बात, इस फोन को लेने के बाद मुझे दो चीजें बहुत ही अच्छी लगी जो मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं अपनी वाइफ का जो ओपिनियन है इस फोन के बारे में वो आपको बताता हूं, उसके बाद हम बात करेंगे। तो संध्या एक बार वीडियो में आप भी आ जाओ।
बिल्कुल। <laughs>
तो मुझे बताइए कि जब ये फोन मैंने आपको गिफ्ट किया कैसा फील हुआ आपको, और आपको कभी लगा मतलब शुरुआत में कि मैं इतना महंगा फोन भी बाय कर पाऊंगा?
हाँ। मेरे लिए बिल्कुल अनबिलीवेबल था ये और मेरे को बहुत अच्छा प्यारा गिफ्ट दिया है तुमने। और सब लोग ऐसे कहते हैं कि तुम लोग बहुत ज़्यादा लकी हो कि तुम यूट्यूबर हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल मत सोचना। हाँ, ये पॉसिबल जो कुछ हो पा रहा है वो इनके हार्ड वर्क, इनका पेशेंस और आप लोगों के प्यार की वजह से पॉसिबल हो पा रहा है। और इसमें हार्ड वर्क और पेशेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जब आप यूट्यूबर बनना चाह रहे हैं या फिर आप यूट्यूब की फील्ड में हैं तो। तो मैं खुद देखती हूँ कि सुबह 5 बजे 6 बजे जैसे नींद खुलती है तो तुरंत वीडियो बनाने लग जाते हैं, कुछ टॉपिक रिसर्च करना है तो वो करने लग जाते हैं। तो डेडिकेशन तो इनका बिल्कुल है यूट्यूब के लिए और उसी की वजह से ये सब पॉसिबल हो पा रहा है।
तो ये और भी अच्छी बात हो गई कि मैं आपको मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि आप YouTube पे प्राप्त कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा और डेडिकेशन भी आपको होना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
तो ये बिल्कुल सच्चाई आपने बता दी। तो चलिए भाई आपका फ़ोन आप रखिए, हमारा काम हो गया है, अब हम आगे ऑडियंस से बात करते हैं। तो दोस्तों फाइनली जब मैंने फ़ोन बाय किया तो मुझे भी लगा कि हाँ यार YouTube से कुछ भी किया जा सकता है अगर आप हार्डवर्क करते हैं तो। और ये फ़ोन जब मैंने बाय कर लिया उसके बाद मुझे पता चला कि ये फ़ोन हमारे वीडियो प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए हेल्पफुल रहा, क्योंकि अभी मैंने व्लॉग वापस से स्टार्ट कर दिए हैं। तो मेरा जो दूसरा चैनल है व्लॉग का वो आपने नहीं देखा तो बिल्कुल देखिएगा, उसको भी प्यार दीजिएगा। मैं उसकी कोई भी एक वीडियो आई बटन में डाल दूंगा। बेनिफिट ये हुआ कि कई बार क्या होता है, हम जब व्लॉग करते हैं तो बहुत सारी ऐसी जगह होती है वहां पे कैमरा ही अलाउ नहीं होता कि भाई आप कैमरा लेके नहीं जा सकते। तो वहां पे ये जो मोबाइल है इसका कैमरा बहुत जबरदस्त काम करता है। और मैंने देखा है iPhone 13 pro max का जो वीडियो क्वालिटी है वो काफी कमाल का है। तो आने वाले जितने भी हमारे व्लॉग्स होंगे उनमें इनकी फुटेज आपको देखने को मिलेगी। बाकी एक छोटा सा सैंपल आपको मैं अभी दिखा देता हूं। तो दोस्तों इससे आप काफी अच्छी वीडियो फुटेज निकाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खुद व्लॉग कर रहे हो और आपके पास कोई कैमरा नहीं है, आप सिर्फ मोबाइल से व्लॉग कर रहे हैं, तो हाँ थोड़ा महंगा सौदा जरूर है, लेकिन व्लॉग की क्वालिटी भी काफी अच्छी आती है, माइक क्वालिटी भी इसकी अच्छी है। चलिए एक बार एक सैंपल और दिखा देता हूँ। तो अभी मैं यहाँ पे गार्डन में घूमने आया हूँ और मैंने कोई माइक यूज नहीं किया है ताकि आप आवाज़ भी सुन सको। और मैं आपको बता दूं वैसे रोड के जो वायरलेस माइक है वो आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने कोई गिम्बल भी यहाँ इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, हाथ से ही व्लॉग करके आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके कि यार आईफोन की जो स्टेबिलिटी है वो कितनी कमाल की रहती है फ्रंट कैमरा से अगर हम व्लॉगिंग करते हैं तो। तो व्लॉगिंग में आप देख सकते हैं इस तरह की क्वालिटी मिलती है, वीडियो की स्टेबिलिटी काफ़ी कमाल मिल जाती है क्योंकि हाथ बहुत शेक भी होता है जब हम हाथ का यूज़ करते हैं, गिम्बल यूज़ नहीं करते हैं तो। और ऑडियो भी आप रोज़ सुन पा रहे हैं, इस तरह की ऑडियो ये रिकॉर्ड करता है। तो व्लॉग आप इजीली कर सकते हैं जब आपके पास कैमरा नहीं है या आपको सिर्फ व्लॉग ही करना है तो आप व्लॉग इजीली इस फ़ोन से कर पाएंगे।
दोस्तों फाइनली ये जो वीडियो थी इसमें मैंने आपको दो तीन चीज़ें बता दी कि भाई जो आईफोन है इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी रहती है और एक क्रिएटर के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे मैंने आपको मोटिवेट करने की भी कोशिश की कि अगर आप एक YouTube पे काम करना स्टार्ट करते हैं आज, अगर आपके अंदर हार्ड वर्क है, पेशेंस है और डेडिकेशन है YouTube के प्रति, तो आप कुछ भी प्राप्त कर सकते हो, चाहे भले आपके पास कुछ ना हो। तो अभी अगर आप 2022 में YouTube चैनल स्टार्ट कर रहे हो और आपको लग रहा है कि यार मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, ये नहीं है, तो ये बहाने सभी छोड़ दीजिए और बस एक ही काम कीजिए, सोचना बंद कीजिए, काम करना स्टार्ट कर दीजिए।
आप भी जल्दी ग्रो हो जाएंगे। अगर वीडियो से थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिला हो तो लाइक जरूर करना, शेयर करना और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर देना यार। आपके लिए मैं इसी तरह का कंटेंट बनाता रहता हूं। चलिए मिलता है अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।